कि नमस्कार दोस्तों स्वागत हुआ आपका 3ds Max टूटोरियल के नेक्स लेसन में इसमें आपको बताने वाला हूँ विंडो एंड क्रोसिंग के भारे में तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब विंडो और क्रोसिंग क्या होते हैं आपने देखा होगा लैफ टू आती थे और राइट टू लेफ्ट की तरफ ड्रैक करते थे तो आपके पास कई ग्रीन क्लर की विंडो आती थे दोनों के मतलब मैंने अच्छे से बताये थे किस किस के क्या मतलब है तो यही है आपका यहां पर विंडो एंड क्रोसिंग अभी यह आप एडिट पे जाके स्ल स्यूवाँ अभी सलेक्ट क्रोसिंग पर अभी आपका को सिंग भी आपका क्रोसिंग का मतलब इलकुम यहां पर जो आइकन बना हुआ है वह Cos ப और और जो आपकी अ關係 यहां तर्ल extract कर देंब यह हो एगा जुरूरी नहीं है लेक्ट टू राइट लाइट और राइट्म और अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपका आजाता है इस वाले को क्लिक करेंगे अब यहां पर यह और यहां से क्रोस कर रहा है तो कि यह हो गया क्रोस और अगर क्लिक करते हैं तो अब्जेक्ट आ जाता है इसके अंदर इसका मतलब क्या है कि अगर आप लेक्ट को नहीं करेगा only touch करने से, clear है? अगर मेरे को in object को select करना तो window के मेरे को अंदर रहना पड़ेगा तभी object को select करेगा only एक single touch से वो select नहीं करेगा बढ़ अगर आप इसे दुबारा से click कर देते हैं, तो अब आप उसे सिर्फ एक touch करने से ही object को select कर सकते हैं, तो ये है आपका window और crossing जो आपके बहुत काम आते हैं, तो thank you so much दोस्तों, मिलते हैं next video में thank you so much